Hello, hello, hello everyone. Once again, welcome to my channel Biology with Anandita. कल हम लोग कवर किए थे इवोल्यूशनरी चेंजेस, ठीक है। फॉसिल ऑफ मैन का इवोल्यूशनरी चेंजेस कल हम लोग कवर किए थे। आज हम लोग करेंगे स्टेजेस ऑफ ह्यूमन इवोल्यूशन। क्या करेंगे? स्टेजेस ऑफ ह्यूमन इवोल्यूशन आज हम लोग करेंगे। In the stage, uh, in the study of evolution and origin of man, man का ओरिजिन का स्टडी कर रहे हैं, तो जो फॉसिल्स है वो ग्रुप किए गए हैं तीन कैरेक्टर में, तीन कै-, अ, कैटेगरी में ग्रुप किया गया है, एक एप, एक एप मैन और एक प्रिमिटिव मैन। एप में कितने फॉसिल है? एप में चार फॉसिल है। एप मैन में कितने फॉसिल है? एप मैन में थ्री और primitive man two. Okay, ape के बारे में अभी हम लोग कवर करते हैं। Following fossils appear under this heading, मतलब दिस हेडिंग मतलब एप में। एप में पहला फॉसिल मिलता है प्रोप्लियोपिथेकस का। ये पहला सबसे first, first known ape fossil है, ठीक है। ये एप फॉसिल सबसे पहला एप फॉसिल हम लोग को मिला था। और ये जो है ये कब कितना पुराना है? थर्टी मिलियन ईयर अगो है। ये थर्टी मिलियन ईयर अगो का फॉसिल मिला था, ठीक है। और ये जो फॉसिल है वो फाउंड हुआ था कहाँ पे? इजिप्ट पे। कहाँ पे मिला था? इजिप्ट में। नेक्स्ट अगला फॉसिल है ड्रायोपिथेकस का। ड्रायोपिथेकस जो है, ये जो फॉसिल था कब मिला था? मायोसीन पीरियड में मिला था। कब मिला था? मायोसीन पीरियड में मिला था। और ये कंसिडर होता है कि ये हमारा एंसेस्टर है, हमारा मैन का एंसेस्टर है, अ, ड्रायोपिथेकस, ठीक है। बहुत ज़्यादा ये ह्यूमन के जैसा है। ये जो है मॉडर्न एप है। प्रोप्लियोपिथेकस जो है एप है, लेकिन ड्रायोपिथेकस भी एप है, लेकिन मॉडर्न एप है। इसमें बहुत सारे ह्यूमन कैरेक्टर था। <coughs> जैसे कि <coughs> एग्जाम्पल ले लेते हैं गोरिल्ला का और चिंपांजी का, ठीक है। सच फॉसिल, और ये जो फॉसिल है वो, अ, जब इंडिया में फाउंड हुआ था तो क्या मिला था नाम इसका? सिबापिथेकस। क्या नाम मिला था? सिबापिथेकस। इसीलिए कभी आपको कोई बोल दे तुम तो गोरिल्ला है, तुम तो चिंपांजी जैसा दिखता है, तो बोल दीजिएगा हाँ ठीक है, क्या दिक्कत है, हम तो है ही चिंपांजी, क्योंकि आपके एंसेस्टर जो थे वो चिंपांजी ही थे, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पढ़ेंगे। नेक्स्ट में क्या फॉसिल मिला था? ओरियोपिथेकस का फॉसिल मिला था। और ये जो फॉसिल है बहुत सारा सिमिलैरिटी दिखाता है, ह्यूमन कैरेक्टर इसमें बहुत ज़्यादा शो होता है। ह्यूमन कैरेक्टर ओरियोपिथेकस में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और इसका जो है ओरियोपिथेकस जो है इसमें टिथ जो है वो ह्यूमन के जैसे था, जॉ जो है वो ह्यूमन के जैसे था और इसका शॉर्ट फेस था, ठीक है, शॉर्ट फेस था। ओके, ये ओरियोपिथेकस का, ये ओरियोपिथेकस पिथेकस डिस्क्राइब किया। अग, अगला फॉसिल जो मिला था वो था रामापिथेकस का। अगला फॉसिल किसका मिला था? रामापिथेकस का फॉसिल मिला था, जो कि कौन फाउंड किए थे? जो कि फाउंड किए थे जे ई लुईस। कौन फाउंड किए थे? जे ई लुईस। कहाँ पे फाउंड किए थे? ये फाउंड हुआ था शिवालिक हिल में, ठीक है, of north western Africa and India. Okay, ये जो है 12 से 14, 12 to 40 million, 14 million year ago मिला था। और ये जो है बहुत ज़्यादा ह्यूमन और एप के जैसा रामापिथेकस शो किया था, इसका फॉसिल में दिखा था। हाँ, एप में तो इतना ही था। अगला है एप मैन। एप मैन में पहला फॉसिल मिला था जिनजैनथ्रोपस का, जो कि यूज़ करते थे वेपन। क्या यूज़ करते थे? वेपन्स यूज़ करते थे फॉर their hunting. मारने मराने के लिए क्या यूज़ करता था? वेपन यूज़ करता था। और इसका जो मसल जो था वो बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न मैन के जैसे, मॉडर्न मैन यानी कि हम लोग के जैसे था, ठीक है। ब्रेन कैपेसिटी इसका 600 सीसी था, किसका? जिनजैनथ्रोपस का। ओके, अगला एप मैन में अगला फॉसिल है पैरेंथ्रोपस का। क्या फॉसिल है? पैरेंथ्रोपस का। It was herbivorous. कैसे थे? हर्बीवोरस। ओके, पैरेंथ्रोपस जो था वो हर्बीवोरस था और बहुत सारा कैरेक्टर अपीयर हुआ इसमें ह्यूमन का पैरेंथ्रोपस में। लास्ट जो है वो ऑस्ट्रेलियन पिथेकस है। ये जो फॉसिल है ये डिस्कवर किए थे, कौन डिस्कवर किए थे?
रेमंड डार्ट। पहली बार ऑस्ट्रेलियन पिथेकस का फॉसिल डिस्कवर हुआ था रेमंड डार्ट के द्वारा इन 1925। और जो है ये कैसा डिस्कवर हुआ था, इसका सिर्फ और सिर्फ क्या मिला था, स्कल मिला था। कहाँ पे मिला था? अफ्रीका में मिला था, ठीक है। सिर्फ इसका खोपड़ा मिला था अफ्रीका में। और जो है ये बहुत ज़्यादा एप के जैसे दिखता था और बहुत ज़्यादा मेन के जैसे भी दिखता था, यानी कि ये एक कनेक्टिव लिंक था एप और मैन के बीच में, ठीक है। इनका जो डेंटेशन था, मतलब दांत था, बहुत ज़्यादा छोटा-छोटा था, मतलब इन, इंसानों वाला दांत था, जानवरों वाला दांत नहीं था, ठीक है। तो इनका बहुत ज़्यादा इंसानों वाला दांत था। और ये बाइपेडल भी थे भाई साहब, ठीक है, बाइपेडल भी थे, मतलब दो पैर था इनका। तो इसका मतलब है कि ये दो पैर से चलते थे। और इनका डेंटेशन जो है, दो दांत जो है छोटा-छोटा हम लोग के जैसे था। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंसानों वाला भी कैरेक्टर शो करता था और जानवरों वाला मतलब भी, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन पिथेकस एप, अ, मैन, यहाँ पे एप मैन जो है इस फॉसिल तक ख़त्म हो जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे प्रिमिटिव मैन, ठीक है। प्रिमिटिव मैन, इसमें होमो इरेक्टस आता है और होमो सैपियंस आ जाता है। अब आप लोग पूछेंगे कि तो हम लोग कहाँ हैं, तो हम लोग तो यहीं हैं ना। देखिए ये फॉसिल में हम लोग आ जाएंगे ना, होमो सैपियंस, ठीक है। तो होमो इरेक्टस पहला, होमो इरेक्टस भी डिवाइड हुए हैं भाई साहब, ठीक है। तो एक जावा मैन आता है होमो इरेक्टस में और एक पेकिंग मैन आता है। जावा मैन जो है वो जावा मैन पहला बार डिस्कवर किए थे, कौन डिस्कवर किए थे जावा मैन? डिस्कवर किए थे डुबॉइस, आर्मी ऑफिसर थे। डुबॉइस एक आर्मी ऑफिसर थे। कब डिस्कवर, कब डिस्कवर किए थे? 1981 में किए थे। और जावा मैन का बहुत ज़्यादा ब्रॉड हेड था, ठीक है। और इसका क्रेनियल ब्रेन कैपेसिटी, अ, अ, लगभग 900 से 1000 सीसी था। किसका? जावा मैन का। यहाँ लिख रहे हैं तो होमो सेपियंस के बारे में नहीं सोच लीजिएगा, हम जावा मैन के बारे में लिख रहे हैं, ओके। तो, अ, ये ब्रेन कैपेसिटी 900 से 1000 था। और इसका जो फोरहेड था, सर था, वो फ्लैट यानी कि चपटा था और लो था, ठीक है।
और ये, ये इसका ये यूज़ करते थे, क्या यूज़ करते थे? वेपन यूज़ करते थे और फायर यूज़ करते थे। और इनका हाइट पाँच फुट का था, ठीक है, पाँच फुट इसका हाइट था। वेट कितना था? वेट था सेवेंटी के जी था। ओके, अब लास्ट मतलब होमो इरेक्टस का लास्ट फॉसिल देखेंगे। लास्ट फॉसिल था पेकिंग मैन का फॉसिल। पेकिंग मैन जो है वो फाउंड किए थे डब्ल्यू सी पेकिंग, पहली बार फाउंड किए थे डब्ल्यू सी पेकिंग। और इस भाई साहब का जो ब्रेन कैपेसिटी था वो था 850 से लेकर 1300 सीसी तक। ओके, और फोर हेड जो है इस भाई साहब का भी चपटा था और लो था, ठीक है। ये भी यूज़ करते थे स्टोन और fire as their weapon. Okay, frontal region जो सामने का रीजन था वो हाईली डेवलप था, बहुत अच्छे से डेवलप किया हुआ था। और इसका मोरल टीथ भी जो है वो एकदम मॉडर्न मैन के जैसा था, हम लोग के जैसे था। इसका हाइट कितना था? हाइट पाँच फुट था। और इसका वेट कितना था? वेट था सेवेंटी फाइव से एट्टी के जी के बीच में, ठीक है। और अब लास्ट हम लोग पढ़ेंगे होमो सैपियंस के बारे में। Modern man has erect posture. Erect posture अब क्या होता है? जो मेरा पिछले क्लास देखा है उनको ज़रूर पता होगा इरेक्ट पोस्चर किसको बोलते हैं। इरेक्ट पोस्चर का मतलब होता है सीधा। होमो सैपियंस जो है एकदम सीधा चलते थे और बाइपेडल लोकोमोशन यानी कि दो पैर था, दो पैर से चलते थे। क्रैनियल कैपेसिटी इसका 1250 से 1400 था, यानी कि 1250 से 1400 सीसी क्रेनियल कैपेसिटी था। होमो सैपियंस भी दो फॉसिल में डिवाइड होता है, पहला निंदरथाल और दूसरा क्रोमैग्नन। निंदरथाल, निंदरथाल जो था वो पहली बार फाउंड हुआ था, कब फाउंड हुआ था? 1856 में। और कहाँ पे फाउंड हुआ था? जर्मनी में। जर्मनी में 1856 में निंदरथाल फाउंड हुआ था। किसके द्वारा? Johann Carl sorry Johann Carl फलरॉट, ठीक है। ये पहली बार निंदरथाल को डिस्कवर्ड किए थे। ये इसका प्रेजेंटली अभी जो है निंदरथाल का नेम, प्रेजेंटली इसका नेम है होमो सैपियंस, जिसको हम लोग, हम लोग कहाँ पे आते हैं, होमो सैपियंस में। ब्रेन कैपेसिटी कितना था निंदरथाल का? ब्रेन कैपेसिटी था तेरह सौ, thirteen hundred C C brain capacity था। ये यूज़ करते थे फायर अपना डिफेंस के लिए, और लेग का साइज़, जो पैर का साइज़ था, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लॉन्ग था, ठीक है। अब लास्ट आता है क्रोमैग्नन। क्या आता है? Cro Magnon. Such fossil found in France. ये जो फॉसिल है ये कब मिला, कहाँ पे मिला था? ये फ्रांस में मिला था। कब मिला था? ये फॉसिल जो है फ्रांस में मिला था। और कब मिला था? ये मिला था 1986 में। ओके, किसके द्वारा मिला था? ये मिला था मैक ग्रेगर के द्वारा। जो मैक ग्रेगर थे पहली बार ये फॉसिल को फाउंड किए थे। और इसका बॉडी जो है 180 सेंटीमीटर लॉन्ग है। कितना? 180 सेंटीमीटर लॉन्ग था। और ब्रेन कैपेसिटी भी अच्छा खासा था, 1600 CC. Okay, they lived in cave. और ये जो है केव में रहते थे और कपड़ा यूज़ करते थे पहनने के लिए। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। कल हम लोग क्या पढ़ेंगे? कल हम लोग पढ़ेंगे फाइलोजेनी ऑफ हॉर्स और Fossil History of horse. कल हम लोग Fossil History of horse के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी हम लोग Fossil History of man देख लिए, अभी हम लोग कल हम लोग हॉर्स का Fossil History पढ़ेंगे। अगर आपको आ, मेरा ये पीडीएफ चाहिए होगा, Fossil History of man का नोट्स चाहिए होगा, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम पे डीएम, डीएम भी कर सकते हैं, हम आपको इंस्टाग्राम का लिंक दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। So thank you so much. और आगे का क्लास में बने रहने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करना नहीं भूलिएगा। Thank you.